नमस्ते मीत्रों कक्सा पांच पांच चार सोच अपने अपने चीत्र को देखना है और समझना है ये चीत्रों में सुबह हो रही है सुबह का चीत्र दिखाई दे रहा है परवत है परवत के उपर शुरत दादा निकल रहे है सुबह सब लग लग पक्षिया उड़ रहे है और कल्रों भी कर रहे है दिखाई दे रहा है ये चित्र में गर भी है कई सारे मस्त गाउं आए इसके अंदर गर कितने है एक दो तीर चार पाँच पाँच गर है गर के पीछे मंदीर है और मंदीर के आसपास कई सारे पैड है लेकिन जो बड़े पैड दिख रहे हैं वो दो पैड नारियल के है इस गाउं में चरवाड भी है जो भेड बक्रियों को गांस चराने ले जा रहा है गाहें बेर से बक्री भी हैं और ये रास्ते के अंदर एक किसान जा रहा है जो उसका पाला हुआ कुत्ता भी उसके साथ जा रहा है सुबह सुबह सब अपने काम करने जा रहे है खेती करने जा रहा है और चर्वा के हाथ में एक डंडा भी है किसान के हाथ में भी एक डंडा है रास्ते के इस पार एक मास्त बगीचा दिकाई दे रहा है इस भगीजे का अंदर कहीं सारे हरी हरी गास है फूल है और अच्छी अच्छी तितलिया भी उड़ रही है दो लड़किया है और लड़का तितली को देख रहा है और दोनों लड़किया तितलियों को पकड रही है ये अच्छा सा गाओं है और सुबह का मस्त चित्र बताया गया है उसके अनुशारां प्रश्न के उत्तर करेंगे अस्तो